नमस्कार, कुमार astro science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। Aaj ke Is Video में हम बात करेंगे meen लग्न वाले जातकों के लिए, piscesascendant वालों के लिए 20 नवंबर 2021 को जो गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन है, मकर राशि से कुंभ राशि में जो वे गोचर करेंगे, उसका क्या फल वे प्रदान करेंगे meen लग्न वाले जातकों को। तो चूंकि ये जो वीडियो है यह लगन के आधार पर है, मेरे जितने भी वीडियो मैं अपलोड करता हूँ, monthlyprediction का वीडियो अपलोड करता हूँ, तो वे सभी लगन के आधार पर होते हैं। तो आपको आपका लगन मालूम होना आवश्यक है। आपकी जो जन्म कुंडली है उसके अंदर यदि फर्स्ट हाउस में इस जगह 12 अंक लिखा है तो आपका meen लग्न है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और आप इस वीडियो का एडवांटेज प्राप्त कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं meen लग्न वाले जातकों के लिए गुरु ग्रह उनके ट्वेल्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। गुरु ग्रह अब से पहले मकर राशि में अपनी नीच की राशि में शनि ग्रह के साथ प्रेशराइज होकर के गोचर कर रहे थे, परंतु अब ये यहाँ से निकल करके शनि ग्रह की ही दूसरी राशि, शनि ग्रह को दो राशियां प्राप्त हैं, मकर और कुंभ राशि, तो शनि ग्रह की ही दूसरी राशि में गोचर करेंगे। देखिए यहाँ पर गुरु ग्रह का गोचर जो ये करेंगे ये मकर से कुंभ में आ जाएंगे। गुरु ग्रह एक राशि में लगभग एक साल का, एक वर्ष का समय व्यतीत करते हैं। इसके साथ साथ meen लग्न वाले जातकों के लिए गुरु ग्रह इनके फर्स्ट हाउस और इनके टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के इन आप इनके ट्वेल्थ हाउस में गोचर करेंगे। यहाँ पर दो चीज़ें बनती हैं, एक अच्छी एक बुरी। सबसे पहले मैं अच्छी चीज़ बताना चाहूँगा। अच्छी चीज़ ये रहेगी कि इस समय में meen लग्न वाले जातकों का कार्य व्यवसाय अच्छा चलेगा। इसके साथ साथ अगर वे किसी फॉरेन लैंड से रिलेटेड या फॉरेन लैंड पर रहने वाले व्यक्तियों से जुड़ कर के किसी कार्य व्यवसाय को करते हैं तो उसके अंदर अधिक लाभों की प्राप्तियां होना सुनिश्चित है। इस समय में यदि वे किसी आप जॉब करते हैं, बिजनेस नहीं करते, जॉब करते हैं और किसी ऐसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं जहां पर आपको फॉरेन करेंसी प्राप्त होती है तो उसके माध्यम से भी आप लाभ प्राप्त कर पाएंगे, ऐसा यहाँ पर साइन बताता है। कार्य व्यवसाय में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की आप होती देखेंगे फॉरेन लैंड के माध्यम से और अधिक मात्रा में धन की प्राप्ति आप कर पाएंगे। इसके साथ साथ अब बात करते हैं दूसरे नंबर की बात की। दूसरे नंबर की बात यह है कि इस समय में देखिए लग्नेश का द्वादश में जाना कुछ अच्छा नहीं माना जाता है। यह थोड़ा सा टेंशन भरा रहता है। इस समय में आपको अपनी हेल्थ के लिए, अपनी मदर की हेल्थ के लिए या अपने किसी फैमिली मेम्बर या रिलेटिव की हेल्थ के लिए धन खर्ची करना पड़ सकता है, ऐसा यहाँ पर साइन बताता है। तो उसके लिए थोड़ा सा केयरफुल रहें। आपका धन मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि पर खर्ची हो सकता है, या कोर्ट, कचहरी, कारागार, दंड, न्यायपालिका इस पर खर्च हो सकता है। उसके लिए आप थोड़ा सा केयरफुल रहें, बचकर रहें। और यदि आप इनमें से किसी सिचुएशन को फेस कर रहे हैं या देखते हैं कि ऐसा कुछ होने का प्रतीत होता है तो उसके लिए एक उपाय मैं आपको अभी बता देता हूँ। वह उपाय आप अभी कर लेंगे, करेंगे तो आपको लाभ प्राप्त होगा। आपको करना क्या है, यदि आप किसी की हेल्थ के लिए परेशान हैं या अपनी स्वयं की हेल्थ के लिए परेशान हैं या आपका धन किसी भी प्रकार से मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि पर खर्ची हो रहा है, तो आपको करना क्या है कि जो आपका खर्च हो रहा है वो तो ठीक है, परंतु जहाँ तक आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति का यदि आप मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल आदि का खर्चा वहन कर लेते हैं तो काफ़ी संभावना बनती है, काफ़ी प्रबल संभावना बनती है कि आपको हॉस्पिटलाइज नहीं होना होगा, होना पड़ेगा, या आपको मेडिसिन नहीं लेनी पड़ेगी, या लेनी पड़ेगी तो बहुत कम समय के लिए लेनी पड़ेगी। ये उपाय बहुत कारगर है और ये कार्य करता है। इस तरीके से आप कर सकते हैं अगर आप इन चीज़ों को फेस करते हैं तो। इसके बाद बात करेंगे गुरु ग्रह की। इसके साथ साथ एक चीज़ और यहाँ पर बताते हैं गुरु ग्रह की, इस समय में आपका धन, देखिए धन आपका खर्ची होना है ये बात निश्चित है। आपका धन मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि पर खर्च हो, इससे अच्छा है आप उस धन को धर्म कर्म के कार्यों पर लगाकर किसी ज़रूरतमंद व्यक्तियों की हेल्प करके अगर खर्च करते हैं तो आपको उसका लाभ प्राप्त होगा। इसे खर्च करना ना कह करके इन्वेस्टमेंट अगर कहे जाए तो भी कोई गलत नहीं होगा। आपकी हेल्थ सुधार रहेगी, आपको किसी प्रकार का कोई लॉस नहीं आएगा। आपको जो धन आप इन्वेस्ट करेंगे वो नेचर रिटर्न में दे ही देती है। जैसा कि मेरे वीडियो में बताता हूँ कि जो भी हम कुछ चीज़ किसी को देते हैं तो नेचर उसे मल्टीप्लाई करके हमें वापस देती है। उसी प्रकार से अगर आप अपने धन को किसी की हेल्प में लगाते हैं, डोनेट करते हैं, डोनेशन करते हैं, तो उसका आपको अधिक लाभ प्राप्त हो पाएगा। इसके साथ साथ गुरु ग्रह की तीन शुभ दृष्टियां हैं, पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि। सबसे पहले बात करेंगे गुरु ग्रह की पांचवी दृष्टि की। एक, दो, तीन, चार, पाँच। गुरु ग्रह की पांचवी दृष्टि जब आपके फोर्थ हाउस पर पड़ती है तो ये बताती है कि इस समय में देखिए आपका जो धन है आपकी माता की हेल्थ के लिए खर्च होना संभव है, या आप अपनी माता को किसी प्रकार से हेल्प पहुंचाकर, देखिए हेल्प कई प्रकार से होती है, केवल धन के तौर पर नहीं होती। आप धन से भी हेल्प कर सकते हैं, शारीरिक श्रम से भी हेल्प कर सकते हैं, या अच्छी वाणी का प्रयोग करके भी किसी को दिलासा देकर, किसी के मनोबल को मजबूत करके भी आप हेल्प कर सकते हैं। अगर इस प्रकार से आप हेल्प करेंगे तो आपकी माता का स्वास्थ्य बेहतर होता दिखाई देगा, आपको आपकी माता के स्वास्थ्य के अंदर सुधार दिखाई देने के लक्षण दिखाई देंगे। इसके साथ साथ इस समय में आपका धन, यदि आप कोई अपने सपनों का घर खरीदना चाहते हैं, कोई घर खरीदने का आपका मन है, तो इस समय में आप अपने धन को इन्वेस्ट कर पाएंगे एक धन, एक अच्छा घर खरीदने में। ये यहाँ पर साइन बताता है। इस समय में एक योग और बनता है। इस समय में meenlagan वाले, piscesascendant वाले जातक कोई अच्छा बड़ा व्हीकल भी खरीद सकते हैं, उसके लिए भी इन्हें धन खर्ची करना पड़ सकता है, या ये अपने व्हीकल के ऊपर कुछ धन खर्ची कर दें। ये दोनों चीज़ें सामने आती हैं। ये इस समय में स्थिति ऐसे बनी हुई है। इसके बाद बात करते हैं गुरु ग्रह की सातवीं दृष्टि की। गुरु ग्रह की सातवीं दृष्टि जब इनके सिक्स हाउस पर पड़ती है तो ये बताती है कि पिछले समय में जो भी कोई इनके रोग ऋण शत्रु रहे हों वे अब शांत होकर के ये उनसे भी लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में meenlagan वाले जातक अपने मामा मौसी इत्यादि से भी कुछ धन लाभ प्राप्त कर पाएंगे या उनसे कोई अच्छी एडवाइस ये प्राप्त कर पाएंगे जिसका ये लाभ आने वाले समय में प्राप्त कर पाएँ, ऐसा यहाँ पर प्लेनेट बताते हैं। इसके साथ साथ यदि कोर्ट कचहरी इत्यादि से जुड़ा हुआ कोई, न्यायपालिका से जुड़ा हुआ कोई कार्य इनका पेंडिंग था, पिछले समय में इनका कोई कार्य पेंडिंग था, तो उस कार्य में भी इन्हें राहत मिलेगी, इनके वे कार्य इनके फेवर में जाते हुए दिखाई देंगे। इसके बाद बात करते हैं गुरु ग्रह की नवम दृष्टि की। इसके साथ साथ एक चीज़ और रह गई, अगर मान लीजिए meenlagan वाले जातक इस समय में कुछ धन बैंक इत्यादि से या कहीं से कर्जी लेना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, तो इस समय में वे मकान बनाना ही चाहते हैं, लोन इत्यादि लेना चाहते हैं, तो वह लोन भी आराम से इन्हें मिल जाएगा, इजीली प्राप्त कर पाएंगे और उस लोन को ये आराम से उतार भी पाएंगे, ऐसा साइन यहाँ पर बताता है। इसके बाद बात करते हैं गुरु ग्रह की नवम दृष्टि की। जब गुरु ग्रह की नवम शुभ दृष्टि आपके एट्थ हाउस पर पड़ती है तो ये बताती है इस समय में जो पैतृक संपत्ति होती है उसके अंदर ये यहाँ पर लाभों की प्राप्तियाँ कराएंगे। इस समय में आपका जो ध्यान है वह आध्यात्मिक ध्यान ओकुल्ट साइंस की ओर या छिपे हुए ज्ञानों की ओर जाएगा। इस समय में आपका ध्यान जैसे मंत्र चैंटिंग करना या वेद शास्त्र पढ़ना, पुराण इत्यादि पढ़ना, उनका रिसर्च करना, ऐसे कार्यों में आप लग जाएंगे। रिसर्च आदि के कार्यों में या जो छिपी हुई चीज़ें होते हैं, गुप्त धन जिसे कहते हैं, गुप्त चीज़ों के अंदर गुप्त चीज़ों को जानने की जिज्ञासा आपके अंदर जागृत हो सकती है, उन चीज़ों के लिए आप प्रयास कर सकते हैं। इसके साथ साथ इस समय में आप देखेंगे कि आपके स्पाउस के माध्यम से भी आप कुछ धन प्राप्त कर पाएंगे। आपके स्पाउस के परिवार वाले भी इस समय में आपको कुछ धन लाभ या कुछ धन की प्राप्ति करा सकते हैं। इस समय में आपको वारसी की प्रॉपर्टी का भी लाभ प्राप्त होगा। कोई वारसी की प्रॉपर्टी यदि आपके स्पाउस की है तो उसका भी वे लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इस समय आपके लिए लाभदायक रहेगा। बस थोड़ा सा यही है कि आप अपनी हेल्थ के लिए और अपने स्पाउस की हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहें। बाकी सब अच्छा रहेगा क्योंकि गुरु ग्रह की शुभ दृष्टियां हैं जो लाभ ही लाभ प्राप्त प्रदान करती हैं। इसके साथ साथ बाकी भी जो प्लेनेट होते हैं उन्हें भी देखना आवश्यक होता है। ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैंने केवल गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन के विषय में बताया है। अभी आपके जन्मपत्री के अंदर गुरु ग्रह की क्या स्थिति है, किस हाउस में वे विराजमान है और किस ग्रह की दशा महादशा चल रही है, क्या अच्छी ग्रह की महादशा दशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, वे भी बातें इस चार्ट पर आधारित होती हैं। और आपकी जन्म कुंडली, जिस समय आपका बर्थ होता है, जो बर्थ चार्ट होता है वह भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। ये तो सिर्फ और सिर्फ केवल गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन का फल है जो आ, आप आप जो meenlagan वाले जातकों के लिए प्रभावी रहने वाला है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे इस चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।